मेडिकल कॉलिज में कारेरत स्टाफ नर्स आतम हत्या के मामले में अब तक कोई कारवाई ना होने पर परिजनों में रोज बना हुआ है मेडिकल के में अब तक कोई कारेरत स्टाफ नर्स आतम हत्या के लिए जिम्मेदार लोगों को सजा मिलने पर अब हमिरपुर डिगरी कॉलिज के चातर भी सड़कों पर उतर कर नियाय की मांग करने लगे है हमिरपुर गांदी चौंग पर आज दो पहर के समय डिगरी कॉलिज हमिरपुर के कुछ चातर चातराओं ने मृतक मौनिका की मोत के लिए जिम्मेदार करम जानियों के खिलाफ कारवाई करने की मांग की मृतक मौनिका की ननित करशिश ने बताय कि मृतक मौनिका को आदम हत्या करने के लिए जिम्मेदार बार्ड सिस्टर के खिलाफ कड़ी कानूनी कारवाई की जाए उन्होंने बताय कि गलत बात है कि इस तरह स्टाफ से परतार्डना का शिकार नर्श होती है लेकिन अभी तक कोई कारवाई आरोपी पर नहीं हुई है इसलिए गांधी चौंक पर परदर्शन कर न्याय की गोहार लगाए जा रही है गोरतलब है कि गत चार दिन पहले ही मेडिकल कोलिश हमिरपूर में तैनात स्टाफ नर्श मोनीका ने अपने सीनियर वाड सिस्टर की परतार्डना से तंग आकर आतम हत्या कर ली थी और मिलितक मौनिका ने अपने सुसाइड नोट में सीनियर वार्ट सिस्टर की प्रताडना आतम हत्य के लिए कारण बताया था इस मामले में पुलिस के द्वार्ट सिस्टर से पुष्टाश के अलावा कोई कारवाई आमल में नहीं लाए जाने पर परिजनों के द्वार्ट न्याय की मांग कर दोश्यों के खिलाब कारवाई की मांग की जा रही है भुवीन विवागबंद्वारत चलाए जा रहे विकासातम कारेयों को गती परदान कर निर्दारत अबदी में पूरा करने के उद्धिशे से हर सूमबार को होने वले स्मिक्षा बैटक हमीर बवन्या उपयोक्त हरकेश मीना की अधिक्षता में आयोजित की गई उपयोक्त ने माइनिंग अधिकारी को निर्देश दिये कि सडक निर्वाण को लेकर क्रशर बजरी के परयोग को सुनिशित करें तथा जहां खटके मैटेरिल का परयोग किया जा रहा है उनके खिलाप निमा नुसार का रिवाई करें लोग निर्वाण बिवा के अधिकारी भी ऐसे ठेकेदारों के बूत करेवाई करें जो करशर मैटेरिल के स्थान के खटों के मैटेरिल का सडक निर्वाण के लिए परयोग करें हैं परियोजना अधिकारी DRDA तथा जिला असविया अधिकारी परधान मंतरी किशान तम्मान की सबंदे तीसरे किशत जो की किसानों के खातों में जानी है उसकी प्रक्रिया को लेकर आवश्य कदम उठाएं करेकारी अधिकारी नगर परषद हमिरपूर को शहर में ऐसे लोगों की ब्रूद का रिवाई करने को कहा जो अपने गर की चछत लेंटर के पानी को पाईप के मादिम से सरक में डाल रही है इससे सरक खराब हो रही है ततہ जहां पानी गिर का है सरक में खड़े बन रहे हैं बहांचाल कॉंबू रागीरों को भी परिशानी का सामना करना पड़ता है इसके यत्रिक्त शहर के टाउन हॉल की जिला मंडी के टाउन हॉल की तरज पर सीलिंग के लिए मुरमत प्राकलन त्यार करने को कहा गया ताकि इसे सुंदर बनाया जा सके साथ ही इयो नगरपरशित को नगरपरशित के माध्यम से अपने आय सत्रुतों को बढ़ाने के लिए भी कहा गया सहर में अवैद खोकादारकों के लिए किराय के पैसों को नगरपरशित साथ दिन में बापिस करे तथा अवैद रूप से रहने वाले खुकादार्गों के बिजली पानी के कुनेक्शन काटने को लेकर आवाश्य करवाई की जाए नगर परश्द हमिरपूर के साथ लगती छे पंचायतों अनुकला बस्सी, जनियारा दुडूही, मती टीरा के इस नगर परश्द हमिरपूर के साथ लगते बाडो में कच्छा परवंदिन को लेकर प्लान त्यार करने के लिए पिकास खंड अधिकारे को आवशिक पग उठाने के लिए भी कहा गया दोसरका स्टित, S.D. स्कूल के साथ लगती संपर्क सरकबर ड्रैनेस की मुरमत को लेकर लोक निर्मान बिवाग को निर्देश दियेगे S.D.M. को इस स्पॉर्ट का निरिक्षिन करने को कहा गया गांधी चॉंक से नादोन चॉंक तक सरक को लोक निर्मान बिवाग थोड़ा चौड़ा कर बीच में करीब पांच फुट की पट्टी बनाई जाए ताकि इसे स्पॉर्ट पर यात्याफ जाम समस्यका हल किया जा सके क्षेत्रिय परिवेन अधिकारी को गांधी चॉंक से अनुचॉंक तक ऐसे सभी प्राइबेट बश्चालकों के खिलाप कारिवाई करने को कहा गया जो गाड़ी को जानबूज कर रुक रुक कर चलाते हैं वो अनुचॉंक में अकारन खड़ी कर देते हैं इससे सभारियों को दिक्कोतों का सामना करना पड़ता है प्राइबेट टेक्सी चालक सभारियों को नाटोएं इसके लिए नियमत रूप से चेकिंग की जाए घिला में 10 किलोमीटर की दाइरे में टेक्शियों को किराय की दरे निर्दारत की जाएंगी इसके लिए RTO को सीगर इस दाइरे में आने वाले स्थानों की स्थूची उपलब्द करवाने को कहा गया शहर में इलेक्ट्रिकल टक्सी चलाने को भी लेकर चर्चा की गई आंगनवाडी केंद्रों के लिए भूमी स्थानांतर मामले तथा प्रात्मिक स्कूलों के बवनवो सोचालियों की मुरम्मत को लेकर CDPO, शिक्षा बिवाग, जिला पंचायत अधिकारी तथा परियोजना अधिकारी DRDA को सीगर आगामी कारेवाई करने के निर्देश दिएगे चकमो में बनने वाले नशामुक्ति केंदर के निर्मान को लेकर अवाशिक परक्रिया पूरी कर सीगर निर्मान करने के लिए जिला कल्यान अधिकारे को निर्देश दिएगे इस अबसर पर अतरिक्त उपाईव तरतन गौतम, SDM डॉक्टर चिरंजी लाल, परियोसरा अधिकारी DRDA केडी सिंग कमबर, अधिशासी अवियनता लोक निर्मान विवाग, विवेक शर्मा के अतरिक्त वविन विवागों के अधिकारी उपस्तित थे हमेपो जीला में चोरों के पकड़ने के लिए पुलिस बुरी तरह नाकाम सिध हो रही है, क्योंकि पिछले कुछ महीनों से हुई चोरियों के मामले में पुलिस कोई सुराग नहीं लगा पाई है करीब छे माँ पहले कुछ अंतराल में हुई साथ चोरियों के मामले में पुलिस की चानबिन आज तक पूरी नहीं होने से लोगों में गहरा रोशपन पा हुआ है हाला की चोरी के बाद पुलिस में पूरी चानबिन भी की थी लेकिन F.I.R. दर्श करने के बाद आगे कोई कारवाई ना करने पर चोरों के मामले में अंसुलजे रह गए कमला गाम के बाशिंदे क्रिशन चंद ने बताया कि मार्च मामें गर में चोरी हुई थी लेकिन आज दिन तक पुलिस चोरों का कोई पता नहीं लगा सकी है उन्होंने बताया कि F.I.R. लिखे जाने तक की ही पुलिस सीमित रह गी है और कोई चोर नहीं पकड़ा गया है उन्होंने बताया कि गर के अंदर रखे हुए सारे जेब्रों को चोर चुरा ले गए हैं और करीब 30 तोले सोने के गहने भी चोरी हुए है